मैंने तो बहुत बहुत पहले ही ये बात समझ ली थी कि अगर कोई जीव, कोई व्यक्ति पूर्व जन्म में संत था, अपने तीव्र क्रोध के कारण मरकर के चंड कौशिक सांप बना, तो मुझे तो बहुत पहले ये समझ में आ गई, सावधान सावधान सावधान, संत बनना ही पर्याप्त नहीं है, श्रावक बनना ही पर्याप्त नहीं है। कोई व्यक्ति श्रावक तो छोड़ो, संत बनकर के भी अपने अति क्रोध के कारण मरकर के चंड कौशिक सांप बनता है, तो फिर इसका मतलब ये हुआ केवल संत बनने से साधना नहीं सदेगी, बल्कि अपने क्रोध कषायों को नियंत्रित करने से व्यक्ति की आत्मा का उद्धार होगा। ये आप सामायिक का व्रत करते हैं, प्रतिदिन एक सामायिक का व्रत करते हैं, ये एक उत्तम व्यवस्था है। और ये सामायिक का व्रत इसीलिए इसका प्रावधान किया गया है ताकि उस एक घंटे में बैठकर आप समता की साधना कर सकें और ये बोध प्राप्त कर सकें। जैसे मैंने एक घंटा तक सामायिक व्रत में किसी भी तरह का सावध्य कार्य नहीं किया, किसी भी तरह की हिंसा मूलक गतिविधि नहीं की, किसी भी तरह की मैंने कोई प्रतिक्रिया नहीं की, तो वैसा ही मुझे अपने 24 घंटे में भी उसका ध्यान रखना है, उसका विवेक मुझे बनाए रखना है। इसीलिए तो अपन लोग सामायिक के व्रत की उपासना करते हैं, आराधना करते हैं। मेरे प्रभु जी, ये बात समझ लो कि क्रोध करने का कभी कोई फायदा नहीं होता, आत्मा का पतन होता है। अपन सभी लोग धार्मिक लोग हैं, अपन सभी धार्मिक लोग हैं, धर्म के प्रति आस्था रखने वाले लोग हैं, और अपने दैनंदिनी जीवन में जिससे जितना संभव होता है, जितनी संभावना होती है, उतना व्यक्ति पूजा करता है, आराधना करता है, सामायिक करता है, तप करता है, त्याग करता है, नवकारसी करता है, रात्रि भोजन का त्याग करता है। लेकिन फिर भी इतना कुछ करने के बाद भी हम लोग एक मनोविकार से बार-बार ग्रसित हो जाते हैं, उसके शिकार हो जाते हैं, और वो है हमारा मनोविकार, हमारा अपना क्रोध, गुस्सा। मैंने धर्मशास्त्रों में पढ़ रखा है कि अरबों अरब वर्ष तक अर्जित किए गए पुण्य केवल एक बार के क्रोध करने से क्षय हो जाते हैं। वर्षों वर्ष के अर्जित किए गए पुण्य एक बार के क्रोध करने से क्षय हो जाते हैं। अब भाई साहब, अपन पुण्य भी खूब कर रहे हैं, पर वापस ये तो वही हालत हो गई कि गजराज जाता है नहाने के लिए, नहा धोकर के बाहर निकल कर आता और आते ही वापस कीचड़ को अपने ही पीठ पर उछालता है। तो अगर हम लोग ये बात समझ जाएं कि हम जो इतने पुण्य कार्य कर रहे हैं, इतने दान कर रहे हैं, पर हमारा ये मनोविकार, ये आग हमारे उन सारे पुण्य को जलाने की ताकत रखता है, तो क्या हम इसे नियंत्रित कर सकते हैं या नहीं कर सकते? हम इसे छोड़ सकते हैं या नहीं छोड़ सकते, या हमेशा जिंदगी भर इसी के शिकार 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 होते रहेंगे? कहते हैं कि एक कंपनी में सारे लोग सर्दी का माहौल और बैठे हुए थे, बीच आंगन में हीरों की छटनी कर रहे थे कि इतने में ही एक जौहरी आया और जौहरी ने आकर के कहा कि भाई मैं अपने साथ दो बेमिसाल चीजें लेकर आया हूं और ये देखो। और ये कहते हुए उसने दो नमूने आगे बढ़ाए और नमूने बढ़ाते हुए कहा, भाई ये अद्भुत चीजें हैं। कंपनी के मालिक ने भी देखा तो वो भी चौंक पड़ा, बिल्कुल अद्भुत। पर बोले इसमें खासियत क्या? बोले इसमें एक कांच है और एक हीरा है। तो बोले इसमें कौन सा कांच है, कौन सा हीरा है? बोले यही तो आप लोगों को पहचानना है, जो पहचान लेगा ये हीरा उसका हो जाएगा, और अगर नहीं पहचान पाया तो इस हीरे की जितनी कीमत है वो मुझे देनी पड़ेगी। अब सब लोग उसे देख रहे थे, कौन सा हीरा, कौन सा कांच, कौन सा हीरा, कौन सा कांच। सर्दी का मौसम था, सब लोग धूप में बैठे हुए थे, कोई निर्णय नहीं कर पा रहा था कौन सा हीरा कौन सा कांच, क्योंकि अगर गलत बता दे, अगर गलत बता दे तो उन्हें हीरे जितनी कीमत उनको देनी पड़ेगी। तभी एक अनुभवी व्यक्ति जिसे दिखाई नहीं देता था, उसने कहा, सर अगर मुझे मौका दे तो शायद मैं कुछ देख के बता दूं। वो आया करीब, दोनों को अपने हाथ में उठाया और दस सेकंड फीलिंग की दोनों को हाथ में लेकर के, कौन सा हीरा कौन सा कांच, कौन सा हीरा कौन सा कांच, और झट से उसने एक हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा, ये हीरा है और ये कांच है, ये हीरा है ये कांच है। आगंतुक जौहरी ये देख करके चौंक पड़ा, बिल्कुल सही पहचाना तूने कि ये हीरा और ये कांच, मगर तूने पहचाना कैसे, तुझे तो दिखाई भी नहीं देता। बोले एहसास से, अनुभव से मैंने पहचान लिया कौन सा हीरा है और कौन कांच है। बोले कैसे एहसास किया? बोले अपन सब धूप में बैठे हैं, जो धूप खा करके गर्म हो गया वो कांच है, जो धूप खा करके भी ठंडा रह गया उसी का नाम हीरा है।
जो धूप खाकर भी ठंडा रह गया उसी का नाम हीरा है। भाई मैं थाने हाँसा हाँसा कर रहे हूं तो थे भी हाँसा हाँसा ही क्या बोला, पर मैंने आपको दो टेढ़े शब्द कहे फिर भी आप कहते हैं गुरुदेव आपकी बड़ी कृपा है, तो ये हुई असली हीरे की बात। दूध के बदले में तो दूध सभी पिलाते हैं, पर किसी ने चार गालियां दी फिर भी आपने उसको शरबत पिलाया, तो ये हुई आपकी समझदारी, ये हुई आपकी असली सामायिक और समता। ठीक है, अगले के पास जो था वो उसने दिया, आपके पास जो है आप दीजिए। उसके पास गुस्सा था उसने गुस्सा दिया, आपके पास शांति, आप शांति दीजिए। अगले के पास में गालियां थी उसने गालियां दी, आपके पास गीत है तो आप गीत गुनगुनाइए। अगले ने गालियां दी और हमने भी गालियां दी तो दोनों एक ही थैली के चट्टे बट्टे हो गए ना, दोनों के माजरे फिर एक जैसे हो गए। इसीलिए शांति का मंत्र हमें ये कहता है कि अगला कैसा भी व्यवहार करे वो इम्पोर्टेंट नहीं होता, तुम कैसा व्यवहार करते हो ये इम्पोर्टेंट होता है। मेरे जीवन का प्रिंसिपल है कि अगले का कोई महत्व नहीं है, सारा महत्व तुम्हारे प्रेजेंटेशन का है। तुमने अपना व्यवहार कैसा रखा, तुमने अपना प्रस्तुतिकरण कैसा किया, बस ये महत्वपूर्ण लाइन है। इस बात को दिलो दिमाग में पूरी तरह उतार लें कि अगले का महत्व नहीं है। अगला कौन है, बड़ा है, छोटा है, बच्चा है, अगले का महत्व नहीं है, सारा महत्व हमारे प्रेजेंटेशन का है, हमने क्या किया। बस इस बात को अगर हम लोग ध्यान रखेंगे तो हम लोग अपने क्रोध को नियंत्रित करने में हमें कोई भी असुविधा नहीं होगी। मेरा ये मानना है अगर बच्चा गलती करे तो ज़रूर डांटो, पर डांटने से पहले उसी बात को प्रेम पूर्वक समझाओ। अगर प्रेम पूर्वक समझ में ना आए तो फिर डांटने की आपको अनुमति है, पर पहले ही चरण में अपन लोग हाका हुक्का हुल्लड़बाजी करना शुरू कर दें, इसका मतलब अभी हमारा अपने आप पर नियंत्रण नहीं है, हमारे दिमाग के पेच थोड़े ढीले हैं। कहें, ऐसा नहीं कि गलती होने पर हम ना कहें, जरूर कहें। जो बात हम तैश में आकर कहते हैं वही बात अगर प्रेम पूर्वक कहना शुरू कर दें तो घर का माहौल कभी भी नरक जैसा नहीं बनेगा। मैं फिर कहता हूँ, ये मत सोचो मरने के बाद नरक मिलेगा, यही स्वर्ग है और यही नरक है। हम खुद ही स्वर्ग का निर्माण करते हैं और हम खुद ही नरक का निर्माण करते हैं। शांति चंद जी अगर बन जाओ, नाम से नहीं, स्वभाव से, प्रकृति से, प्रकृति से अगर शांति चंद जी बन जाओ तो यही स्वर्ग है, और प्रकृति से अगर क्रोध चंद बन गए तो यहीं पर नरक है, यहीं पर नरक है। मेरे भाई बहनों, भगवान ने तो ये कहा है कि आग को तनिक, घाव को छोटा और ऋण को थोड़ा मान करके कभी भी विश्वस्त नहीं होना चाहिए। आग को तनिक, भाई थोड़ी सी तो आग लगी है, नहीं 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 सावधान। कर्ज लिया है, बोले थोड़ा सा तो लिया, बोले सावधान। घाव बोले छोटा सा ही तो है, बोले सावधान। बोले गुस्सा थोड़ा सा ही तो किया है, बोले सावधान, क्योंकि ये थोड़ा ही कब बड़ा हो जाएगा, कब बहुत हो जाएगा, इसका कोई पता नहीं है। अणथोवम वणथोवम अग्निथोवम कषाय थोवम च न हूं मैं भीससी यव्वम। वो कहते हैं अग्निथोवम यानी अग्नि, बोले थोड़ी सी है, ऋण थोड़ा सा है, घाव छोटा सा है। बोले भाई छोटा सा घाव कब नासूर का रूप ले लेगा कोई पता नहीं चलता। इसलिए समझदार व्यक्ति इस कषाय को, इस क्रोध को बढ़ने ही न दे अपने जीवन में, इस बात का जरूर जरूर नियंत्रण रखे। इसलिए मैं सलाह दूंगा, सप्ताह में एक दिन अथवा महीने में एक दिन उपवास जरूर करो, पर वो उपवास भोजन को छोड़ने का नहीं, वो उपवास क्रोध को छोड़ने का हो। सब खाओ पियो ना, कहां तकलीफ है। दिन में संयम पूर्वक भोजन करना अपने आप में ही एक तपस्या है। दिन में खाओ, रात्रि भोजन अगर आपने छोड़ दिया, दिन में खाना खा रहे हैं और वो भी सात्विक और संयम पूर्वक कर रहे हैं, तो वो भी अपने आप में एक तपस्या है। आपके सामने बाजार की मिठाइयां आई और आपने कह दिया साहब मुझे तो बाजार की मिठाइयों का त्याग है, तो ये त्याग है, ये कहना भी अपने आप में एक तपस्या है। प्रभु जी, सप्ताह में अगर हम एक उपवास करते हैं तो मैं तो कहूँगा महीने में एक उपवास कर लो, सप्ताह में एक उपवास कर लो, खुद अपने दिमाग में तय कर लो कि जैसे माताएं और बहनें अक्सर अष्टमी और चतुर्दशी का उपवास या एकासन व्रत करते हैं, मैं कहता हूँ सभी लोग, दुनिया भर के सभी लोग ये नियम बना लो, अष्टमी चतुर्दशी या संडे संडे या मंडे मंडे हम लोग क्रोध का उपवास करेंगे। सुबह उठते ही सूर्योदय हुआ, होते ही हाथ जोड़ लीजिए, मैंने सोमवार सोमवार प्रतिज्ञा कर रखी है कि मैं सोमवार सोमवार उपवास करूंगा, क्रोध का उपवास। अब दिन भर में ये बोध बनाए रखे कि आज मेरे उपवास है। जैसे मान लीजिए आपके अभी अगर उपवास हो और कोई बोले खाना खा लो, क्या बोलेंगे आप वापस? उपवास है, वेरी गुड। तो आपने कहा कि आज मेरे उपवास है, मैं आज कुछ खा नहीं सकती। तो यही बात कहना चाहता हूँ कि अगर कोई निमित्त बना, बोले भाई साहब आज रगड़ा झगड़ा मत करो, आज मेरे उपवास है, आज मैंने शांति का प्रण कर रखा है, शांति का आज मेरे व्रत है, आज मैं गुस्सा नहीं करूंगा, कोई टेढ़ा शब्द आज मैं नहीं बोलूंगा। वो भी झिझक जाएगा, अरे वाह गजब की बात है यार, क्रोध का भी उपवास होता है क्या? बोले हाँ साहब, मैं सोमवार सोमवार क्रोध का उपवास करता हूँ। अच्छी बात है, उसको भी प्रेरणा लगेगी, यार आदमी बड़ा जोरदार है यार, इसने तो सोमवार सोमवार क्रोध का भी उपवास होता है। वो कहते यार फिर तो मैं भी आज उपवास करता हूँ। बोले तू भी करके देख ले, मैंने इसके फायदे उठाए, तू भी इसका फायदा उठा करके देख ले। क्रोध का उपवास, अन्न के त्याग के उपवास की बात आज नहीं कर रहा हूं, आज मैं क्रोध के त्याग के उपवास की बात कर रहा हूं कि आज मेरे क्रोध का उपवास है। अन्न के त्याग से जितना आपकी आत्मा का कल्याण होगा, उससे कहीं ज्यादा आपके क्रोध को त्याग करने से आपकी आत्मा का भला होगा, आपके जीव का भला होगा, आपके परिवार का भला होगा, घर का वातावरण स्वर्ग बनेगा। मैं फिर कहता हूं, स्वर्ग बनाना या नरक बनाना दोनों ही हमारे अपने हाथ में है। आप बहुत आराम से कर सकते हैं, इस उपवास को करने में आपको कोई दिक्कत नहीं है। बात नेगेटिव हो गई, क्रोध क्या एक नेगेटिविटी तो है, तो नेगेटिव वातावरण हो गया, झट से कह दीजिए भाई साहब अभी एक महीने के लिए आप हुज्जत मत कीजिए, एक महीने के बाद आपको हुज्जत करनी तो आ जाइएगा, पारणा करने में कोई दिक्कत नहीं, आप पर ही पारणा करेंगे, पर एक महीने तो क्या है शांति। जैसे ही वो क्या है, एक बहुत अच्छी प्यारी साध्वी है, उनका नाम है साध्वी मणिप्रभा जी महाराज। तो उनके यहाँ क्या होता है कि देखते हैं कहीं श्रावक लोग जाते हैं, कोई नेगेटिव बात होती है तो मीटिंग होती है, तो मीटिंग होती है, उनको लगता है जैसे ही कि बात थोड़ी सी बिगड़ रही है, वो झट से एक शब्द कहती है ओम शांति ओम शांति ओम शांति, और ये कह झट से वहाँ से खड़ी हो जाती है। अब वो अगले बोले तो क्या बोले, ओम शांति ओम शांति ओम शांति। अब ओम शांति तीन बार कहा और खड़े होकर रवाना ही हो गए। उस नेगेटिव माहौल से अपने आप को अलग ही कर दिया। अब सामने वाला कोई उत्तेजित होकर के भी आया है तो करेगा क्या? नेगेटिव वातावरण को जीतना तो आपके और हमारे हाथ में है ना। आपके अभी मासक श्रमण चल रहा है क्रोध का, और आप क्रोध के मासक श्रमण के दौरान कोई नेगेटिव बात हो गई, ओम शांति अब ओम शांति कहो और वहां से खिसक जाओ, वातावरण दूषित नहीं होगा, हम नरक की आग में नहीं गिरेंगे। मेरे भाई लोगों, मैं ये मासक्षमण करने की प्रेरणा देता हूँ। कम से कम देश में और दुनिया में हम लोगों से जो लोग भी प्रेम करते हैं वो साल में एक मासक्षमण तो ज़रूर करें, अर्थात एक महीने तक मेरे क्रोध का त्याग। सभी चीज़ें सरल होती है, केवल यहाँ पर पॉजिटिव मेंटेलिटी चाहिए। जब यहाँ पर पॉजिटिव मेंटेलिटी है तो अपने आप सब चीज़ नियंत्रित हो सकती है। ना हम कोई आकाश से टपके हैं और आप कोई पाताल फोड़ करके नहीं निकले हैं, अपन सभी इंसान हैं। एक समझ को अगर हम लोग डेवलप कर लें, एक समझ को अगर हम हमारे भीतर विकसित कर लें, तो हम अपनी कई चीज़ों पर नियंत्रण पा सकते हैं, अपने कई मनोविकारों पर नियंत्रण पा सकते हैं। महावीर जैसे, बुद्ध जैसे, राम और कृष्ण जैसे महान पुरुष तो अपने सारे मनोविकारों को जीत गए। हम पूरा जीत सके तो अच्छी बात है, जीत न भी पाएँ, अरिहंत न भी हो पाएँ, तब भी कम से कम नियंत्रण तो उन पर किया ही जा सकता है। हमसे पूरे उपवास नहीं होते, कोई बात नहीं, पर रात्रि भोजन छोड़ दिया, कुछ तो हमने अपने आप को संयम में लेकर आ गए, कुछ तो अपने आप को नियंत्रण कर लिया। भाई नियंत्रित करना सबके लिए आसान है। हम्म? क्रोध चार प्रकार का होता है। पहला क्रोध है पानी पर खींची गई लकीर। थोड़ा अपने सामने पानी लेकर के आइए, तालाब में खड़े हो जाइए, अब अंगुली चलाइए, वो लकीर कितनी देर तक रहेगी? शांति प्रभु जी कह रहे हैं कि आधा सेकंड। भाई साहब आधा सेकंड बहुत बड़ा होता है, हैं? बोले तू अंगुली आगे बढ़ा तो सही, उधर में अपने आप ही मिट रही है। तो पहली रेखा, हमारा गुस्सा कैसा है? चार तरह का। पहला है पानी पर खींची गई लकीर, दूसरा है बाड़ू पर खींची गई लकीर। किस पर? अब बाड़ू पर खींचो लकीर, वो कितनी देर रहेगी? खुद अपने आप को प्रेरित करो, अब वो कितनी देर तक रहेगी? एक प्यार भरा झोंका आया हवा का और वो वापस लकीर मिट गई। तीसरी लकीर है और वो है तालाब का पानी सूख गया तो मिट्टी में आ चुकी दरार वाली लकीर। तालाब के सूख जाने पर मिट्टी में दरार की जो लकीर बनती है, तीसरी लकीर, वो हो गई। अब वो कितनी देर तक रहेगी? वापस अगली बार पानी न बरसे तब तक। और चौथी लकीर होती है पत्थर पर लोहे की कील से खींची गई लकीर। अब वो लकीर कितनी देर तक रहेगी? हैं?
लंबे समय तक बनी रहेगी। अब देख लो भाई साहब, जिनके मन में अभी भी दस साल पुरानी बातें, पाँच साल पुरानी बातें, उन सबने किसमें लकीर खींची है? पत्थर पर लकीर खींच डाली है। अब बताओ उनके अरबों अरब वर्षों के पुण्य उनके खत्म हुए कि नहीं हुए? दूसरी लकीर थी, सरोवर की मिट्टी में खींच दी लकीर, दरार पड़ गई, वापस उसके मिटने की संभावना है, पर पानी पर खींची है लकीर, बालू की रेखा पर खींची है लकीर, ठीक है भाई, मानव है, मानव स्वभाव है, पानी में कभी कभी कोई लकीर खिंच जाती है, बालू पर कभी कोई रेखा खिंच जाती है, चलो वापस आधे घंटा के बाद में वापस मिलजुल लेते हैं, कोई बात नहीं भाई, पीट लो पिट जाओ, पर बोलना आपस में बंद मत करो। इसको मैं अपनी भाषा में अगर कहूँ तो चार तरह के क्रोध, एक है मीठा, दूसरा है मामूली, तीसरा है बहुत, चौथा है बेहद। कौन कौन से हैं सब बोल लो। नंबर एक मीठा, नंबर दो मामूली, नंबर तीन बहुत, नंबर चार बेहद। मीठा मामूली तक अगर कभी पहुंच जाओ, कोई रिस्क वाली ज़्यादा बात नहीं है, पर जैसे ही लगे हम इस मर्यादा को, इस लक्ष्मण रेखा को हम क्रॉस कर रहे हैं, हम बहुत और बेहद की तरफ जा रहे हैं, तत्काल वहाँ से बाहर आ जाना, पीछे लौट के आ जाना, क्योंकि अपन ने लक्ष्मण रेखा का उल्लंघन कर डाला, हम उस तरफ बढ़ गए हैं जो हमारे अरबों अरब वर्ष के पुण्यों को क्षय या ख़त्म कर डालते हैं। ध्यान रखो, क्रोध जब आता है तो अकेला नहीं आता, अपनी फैमिली लेकर के आता है। क्रोध की अपनी फैमिली है। क्रोध के पिता का नाम है घमंडी राम जी। सब बोल लो, क्रोध के पिता का नाम घमंडी राम जी। क्रोध की मम्मा, क्रोध की मम्मी का नाम है उपेक्षा बाई। क्रोध की मम्मी का नाम उपेक्षा बाई। क्रोध की पत्नी का नाम है हिंसा। पत्नी का नाम क्या है? हिंसा, ठीक है। और क्रोध की सगी बहन भी है जिसका नाम है निंदा चुगली। क्या नाम है? निंदा चुगली। क्रोध की दो संतानें भी साथ में आती है, वैर विरोध। क्या नाम है? वैर विरोध। उनके लाडले पोते भी साथ में आते हैं जिसका नाम है गाली गलौच। क्या नाम है? गाली गलौच। भाई फैमिली बहुत बड़ी है, अब कितने को आप न्योता भेजते हैं उनको आने के लिए, वो अलग बात है। क्रोध जब भी आता है भाई, क्रोध और आंधी दोनों एक जैसे होते हैं। ये शांत होने पर ही पता चलता है कि इन्होंने हमें कितना नुकसान पहुंचाया है।